मई में करें papita ki kheti और कमाए एक एकड़ से एक लाख रुपए। ये मैं इसलिए कह रहा हूँ, आपने बहुत सारे किसानों के उदाहरण देखे होंगे पपीता की खेती करते हुए और बहुत आगे बढ़ गए लोग। पपीता बहुत महंगी महंगी बिकती है। मई में अवश्य करें इसकी खेती भाई, यानी पौधा लगाए आप। स्मार्ट खेती चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर करना ना भूलें और बेल आइकन दबाना तो कदापि ना भूलें, ताकि लेटेस्ट अपडेट के साथ आप जुड़े रहें। हमारे स्मार्ट खेती चैनल के संग आप हमेशा बने रहें और खेती बाड़ी से जुड़ा वीडियो देखते रहें सिर्फ हमारे चैनल पर स्मार्ट खेती। आइए शुरू करते हैं पपीता की खेती की उन्नत विधि। आज का टॉपिक पपीता। क्यों? क्योंकि यह एक बागवानी फसल है। तो भूमि की तैयारी कैसे करें? खेत को अच्छी तरह से जोतकर समतल बनाना चाहिए तथा भूमि का हल्का ढाल उत्तम है। दो इंटू दो मीटर के अंदर पर लंबा चौड़ा गहरा गड्ढा बनाकर चाहिए। इन गड्ढों में 20 किलो गोबर खाद, 500 ग्राम सुपर फास्फेट, 250 ग्राम म्यूरेट ऑफ पोटास को मिट्टी मिलाकर पौधा लगाने के कम से कम 10 दिन पूर्व भर देना चाहिए। इससे यह ज़मीन में अच्छे से मिल जाएगा। फिर जलवायु, पपीते की अच्छी खेती गर्म नमी युक्त जलवायु में की जाती है। मई में यानी कि इसे अधिकतम 38 डिग्री सेल्सियस चौवालीस डिग्री सेल्सियस तक तापमान होने पर उगाया जा सकता है। न्यूनतम 5 डिग्री सेल्सियस से कम नहीं होना चाहिए। लू तथा पाले से पपीते को बहुत नुकसान होता है। इससे बचने के लिए खेत के उत्तरी पश्चिम में हवा रोधक वृक्ष लगाना चाहिए। पाला पड़ने की आशंका हो तो खेत में रात्रि के अंतिम पहर में धुआं करके हम सिंचाई भी करते रहना चाहिए। इससे पाले से आप फसल को नुकसान बचाएंगे। आपको बताऊं सीधा तरीका लू लगने से बचाने के लिए, पौधे के पास कोयलू आते हैं ना, कोयलू मिट्टी के, वो आइट साइड लगा दे दोस्तों, आपका पौधा मरने से बच जाएगा। कवेलू जो छत पर लगाते हैं हम, खप्पर। नर्सरी में रोपा तैयार करें। इस विधि द्वारा बीज पहले भूमि की सतह से 15 से 20 सेंटीमीटर ऊंची क्यारियों में कतार से कतार 10 सेंटीमीटर तथा बीज की दूरी 3 से 4 सेंटीमीटर रखते हुए लगाते हैं। बीज को 1 से 3 सेंटीमीटर से अधिक गहराई पर नहीं बोना चाहिए। जब पौधे करीब 20 से 25 सेंटीमीटर ऊंचे हो जाए तो प्रति गड्ढा 2 पौधे लगाना चाहिए। 2 पौधे तो एक सामान्य बात है, लेकिन एक पौधा भी आप लगा सकते हो, लेकिन बाद में फिर आपको खाली स्थान की पूर्ति करना आवश्यक है, और वह भी 8 दिन के अंदर अंदर, नहीं तो आपका खेत हो सकता है 10-20% खाली भी रह जाए। इसलिए आप 2 पौधे लगा सकते हैं, लेकिन आज महंगाई के ज़माने में प्र-, प्रति पौधा बहुत महंगा है भाई। पौधे पॉलीथीन की थैली में तैयार करने की विधि। 20 सेंटीमीटर चौड़े मुंह वाली, 25 सेंटीमीटर लंबी एवं 150 सेंटीमीटर छेद वाली पॉलीथीन थैलियाँ लेवें। इन थैलियों में गोबर खाद, मिट्टी, रेत सम्मिश्रण करें। थैली के ऊपरी 1 सेंटीमीटर भाग नहीं भरना चाहिए। प्रति थैली 2 से 3 बीज होना चाहिए। मिट्टी में हमेशा पर्याप्त नमी रखना चाहिए। जब पौधे 15 से 20 सेंटीमीटर ऊंचे हो जाए तब थैलियों के नीचे से धारदार ब्लेड लेकर सावधानीपूर्वक फाड़ कर पहले तैयार किए गड्ढों में उन पौधों को लगाना चाहिए। और लगाने के तत्काल, अ, 8 से 10 घंटों में आप ड्रिप इरिगेशन से आप यह फसल लगाएं, बिना ड्रिप के न लगाएं। और पानी देना आवश्यक है भाई, क्योंकि मई में लगाओगे गर्मी बहुत तेज़ होती है।
बात आती है लगाने के समय में तरीका। पपीते के पौधे पहले रोपने में तैयार किए जाते हैं, यानी कि नर्सरी में। पौधे पहले से तैयार किए गए गड्ढों में जून जुलाई में लगाना चाहिए। मई में आप लगाएं तो अच्छा है। जहाँ सिंचाई का समुचित प्रबंध हो वहाँ सितंबर से अक्टूबर तथा फरवरी मार्च तक पपीते के पौधे लगाए जा सकते हैं। लेकिन गर्मी का पौधा बहुत अच्छा चलता है और आपको एक साल में अधिक से अधिक यानी कि एक एकड़ से एक लाख रुपए फ़ायदा होगा। तो आपको फ़ायदा चाहिए तो समय पर लगाएं मई में। बात आती है बीज, एक हेक्टेयर के लिए 500 ग्राम से 1 किलो बीज की आवश्यकता होती है, यानी आधा किलो से 1 किलो। पपीते के पौधे बीज द्वारा तैयार किए जाते हैं। एक हेक्टेयर खेती में प्रति गड्ढे दो पौधे लगाने पर 5000 पौधे संख्या मिलती है, यानी कि दो पौधे लगाएंगे तो 5000 पौधे लगेंगे और एक पौधा लगाएंगे तो ढाई हज़ार। आप तो ऐसा कीजिए, आप थोड़ी दूरी कम कर लीजिए और 3000 पौधे लगा दीजिए एक एक सिंगल, आपको पूर्ति भी हो जाएगी और प्रति पौधा आपको पैसा भी कम लगेगा। बात आती है किस्म की। Pusa Majesty, M Pusa Joint, Washington, Solo, Coimbatore, Honeydew, Kurgandew, Pusa Dwarf, Pusa Delicious, Ceylon, Pusa Nanna आदि प्रमुख किस्में। इसमें पूसा नन्ना सबसे बढ़िया दोस्त, या पूसा वाशिंगटन, पूसा नाम से ही चलता ही है। आप अपने एरिया में देख लें पूसा नाम से कौन सी वैरायटी। किस में, में बात आती है फिर खाद्य उर्वरक। एक पौधे को वर्ष भर में ढाई सौ ग्राम नत्रजन यानी यूरिया, ढाई सौ ग्राम स्फुर यानी सुपर, पाँच सौ ग्राम पोटास की आवश्यकता होती है। छह बराबर भाग में बांटकर प्रति दो माह के अंतर पर खाद एवं उर्वरक देना चाहिए। खाद एवं उर्वरक को मिट्टी में मिलाकर थैली में देकर सिंचाई करना चाहिए। इस मिश्रण को नर पौधों को और ऐसे पौधों को नहीं देना चाहिए जिसे चार से छः माह बाद निकालकर फेंकना है। नर पौधों को ना दें क्योंकि नर पौधा कभी भी फल नहीं देता है भाई, और सिर्फ नर कुछ बीज के मिश्रण के कारण हो जाता है, लेकिन नर पौधा अलग अलग ही कर दे आप और न खा दे तो ही अच्छा है। तो ये तो सामान्य रासायनिक खाद है। निंदाई गुड़ाई में सिंचाई गर्मी में चार से सात दिनों तथा ठंड में दस से पंद्रह दिन के अंतर पर सिंचाई करना चाहिए। पाले की चेतावनी पर तुरंत सिंचाई करें और धुआं कर दें खेत में। तीसरी सिंचाई के बाद निंदाई गुड़ाई करें, जड़ों तथा तने को नुकसान न हो। जड़ों को नुकसान नहीं होना चाहिए और तने को नुकसान नहीं होना चाहिए, नहीं तो पौधा मर जाएगा भाई। इसलिए आप फफूंदनाशक औषधि छिड़काव करें। पौध संरक्षण, माइट, एफिड्स तथा फलमक्खी जैसे कीट तीन प्रकार के कीट होते हैं जो कि इन पर देखा गया है। नियंत्रण को लिए मेटासिस्टन एक लीटर दवा प्रति हेक्टेयर के दर से दूसरा छिड़काव पंद्रह दिन के अंतर पर करना चाहिए। फुट एंड स्टेम राट बीमार से पौधों को बचाने के लिए तने के पास पानी न जमने दें। जिस भाग में रोग लगा हो वहाँ चाकू से खुरच कर बोडो पेस्ट भर देना चाहिए। पाउडर मिल्ड्यू के नियंत्रण के लिए सल्फर डस्ट तीस ग्राम प्रति दस लीटर पानी के हिसाब से पंद्रह दिन के अंतर पर छिड़काव करते रहना चाहिए। सीधी सी बात है, पौध अगर छोटा पौधा है तो जड़ों और तनों को बचाएं, बड़ा पौधा हो जाए तो आप उसका ध्यान रखें एफिड्स माइट का, और फल आ जाए तो फल मक्खी से बचा लें। ये कुछ स्टेप्स बाय स्टेप्स है भाई, इससे आपको फल आने तक सुरक्षा मिलेगी। और रासायनिक कीटनाशक का ही प्रयोग करें क्योंकि ये बहुत महंगी फसल है।
फिर बात आती है फलों को तोड़ना। पौधे लगाने के नौ से दस माह बाद फल तोड़ने लायक हो जाएंगे। फलों का रंग गहरा हरे रंग से बदलकर हल्का पीला होने तक लगता है। फलों पर नाखून लगने से दूध की जगह पानी तथा तरल निकलता हो तो समझना चाहिए फल पक गया है और ऑरेंज संतरा कलर का हो जाएगा। फलों को सावधानी से तोड़ना चाहिए। छोटी अवस्था में फलों की छटाई अवश्य करना चाहिए ताकि आपको बाजार भाव अच्छा मिल सके। अब बड़े फल अलग करें और छोटे फल अलग करें और मंडी ले जाएं, या तो आप उधड़ा यानी कहते हैं ना किसी कहार को दे दिया तो दे दीजिए, यानी पूरा खेत का खेत बीघा से बीघा पैसे ले ले और भूल जाए। उपज आर्थिक लाभ। प्रति हेक्टेयर पपीते का उत्पादन पैंतीस से चालीस टन होता है। यदि पंद्रह सौ रुपये टन भी कीमत आंकी जाए तो किसानों को प्रति हेक्टेयर चौंतीस हज़ार रुपये का शुद्ध लाभ प्राप्त होगा। ये तो चौंतीस हज़ार तो अनुमानित है भाई, लोग लाखों रुपए कमा रहे हैं, मैं नहीं मानता चौंतीस हज़ार। चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर, कमेंट करना ना भूलें और घंटी दबाना ना भूलें। आपको लेटेस्ट अपडेट देता रहूँगा दोस्तों। अभी पपीता का वीडियो बनाए और कुछ नए नए बनाएंगे और बहुत सारे वीडियो बनाना बाकी है अभी तो। धन्यवाद। जय हिंद, जय।